Hello guys, my name is Pawan Nagar and in this video हम आपसे बात करेंगे External Ear के ऊपर। एंड देखिए, हमने इसके जस्ट पहले वाले वीडियो में अनाउंस भी किया था कि जिस तरह से हमने पूरा का पूरा मिडिल ईयर अपलोड किया है, जिस तरह से हमने पूरा का पूरा internal ear, internal ear upload किया है, उसी तरह से यहाँ पर भी पूरे के पूरे External Ear को हम इस चार्ट के अंदर ओनली एक चार्ट के अंदर फिनिश करने वाले हैं। एंड इस एक चार्ट के अंदर क्या है, इसके अंदर पूरा का पूरा Auricle है, इसके अंदर एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल भी है और इसके अंदर टिम्पेनिक मेम्ब्रेन भी है। मतलब पूरा का पूरा External Ear ना इस एक पेज सॉरी इस एक चार्ट के अंदर फिनिश होने वाला है। और देखिए, इसमें हमने सारी डिजीज़ भी डाल रखी है। जस्ट लाइक आप बोलते हो ना सर क्लिनिकल्स अपलोड नहीं करते हो, तो देखिए पहले आप पहले हम क्या करेंगे, एनाटमी पढ़ेंगे कि क्या क्या कौन सी चीज़ कहाँ होती है। उसके बाद आएंगे हम External Ear के क्लिनिकल्स पर कि इनमें कौन कौन से कॉन्जेनाइटल डिजीज़ हो सकती है, कॉन्जेनाइटल लफड़े हो सकते हैं, इनमें कौन कौन सी इन्फ्लामेटरी डिजीज़ हो सकती है, इनमें कौन कौन से ट्रोमेटिक लीजन्स हो सकते हैं। तो ओवरऑल सारा का सारा इस एक चार्ट के अंदर है पूरा का पूरा External Ear का कंटेंट। ओके, एंड अब हम स्टार्ट कर रहे हैं इस एक चार्ट को बनाना कि आपको भी ये पूरा का पूरा one chart of external ear कैसे बनाना है। ओके, इन दिस वीडियो अभी ना हम स्पेशली External Ear के अंदर भी बात करेंगे किसकी, Auricle या बोल दीजिए Pinna की। तो मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, ये पूरा कंटेंट है Auricle का। एंड इसके अंदर यहाँ पर मैंने पूरी की पूरी Auricle की थ्योरी लिख रखी है जिसे हम सिक्स पॉइंट के अंदर एक्सप्लेन करेंगे। यहाँ पर मैंने पूरी की पूरी ऑरिकल्स की कार्टिलेज लिख रखी है कि कौन कौन सी कार्टिलेज हम पढ़ते हैं एंड then उनके उनसे कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस पिकअप होते हैं। Then फिर मैंने यहाँ पर लिख रखा है पूरा का पूरा एंड्यूरल अप्रोच वाला कि जब भी हम ई एन टी के अंदर सर्जरीज करते हैं ना, ईयर की सर्जरीज करते हैं, तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है पूरा का पूरा एंड्यूरल अप्रोच कि वह किस लीजन के थ्रू करते हैं, like Lempert incision. Okay, and उसके बाद मैंने इन पूरी कार्टिलेज को यहाँ पर डायग्राम से एक्सप्लेन कर रखा है कि कैसे आप इसे समझें। और इसी इसी डायग्राम के साथ मैंने यहाँ पर बहुत सारे इसके कॉन्जेनाइटल एनामलीज लिख रखी है कि जब भी हमारे Auricle या Pinna का डेवलपमेंट होता है तो उसमें क्या क्या लफड़े हो सकते हैं। एंड यहाँ पर फिर मैंने पूरे के पूरे डिजीज़ लिख रखी है। मैंने बोला ना यार कि चार टाइप की डिजीज़ पढ़ते हैं हम External Ear के अंदर। सबसे पहली होगी congenital, then inflammatory, then traumatic, then tumours. Okay, इन चार के अंदर पूरा आपका Auricle या Pinna फिनिश हो जाएगा। ओके, तो आते हैं हमारे मेन पॉइंट पर, Auricle के सिक्स पॉइंट पर। ओके, तो मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आपको दिख जाए कि यहाँ क्या लिख रखा है।
ओके, एंड देखिए वही यार, अगर आपको भी ये चार्ट बनाना है ना, वन पेज चार्ट, मतलब कि मानता हूँ कि इस चार्ट को बनाने में थोड़ा टाइम लगेगा, आपके तीन चार घंटे लग सकते हैं, हमारे छः सात वीडियो आ सकती है इस चार्ट के ऊपर। बट यूँ है कि this is one time investment. एक बार आपने छः सात घंटे देखकर या फिर बोल दीजिए छः सात वीडियो देखकर, सॉरी छः सात वीडियो देखकर अगर आपने हमारा ये चार्ट बना लिया ना, तो फिर बाद में आपका इसका रिवीजन है ना External Ear का, वो ओनली पंद्रह से बीस मिनट के अंदर हो जाएगा। ओके, तो this is one time investment. एक साथ छः सात वीडियो देखने में कुछ नहीं जा रहा External Ear की। ओके, तो आते हैं मेन पॉइंट पर। तो मैं पहले इसकी बात बाद में करूँगा, इस वाले पेज की, पहले मैं बात करता हूँ इधर वाले की। तो मैंने यहाँ लिख रखा है पूरा का पूरा External Ear. इसे हम तीन पॉइंट के अंदर पढ़ेंगे, साफ साफ लिखा है। सबसे पहले Auricle या Pinna, सेकंड पॉइंट के अंदर हम पढ़ेंगे ई ए सी यानी कि external auditory canal, and third point यानी कि टिम्पेनिक मेम्ब्रेन। इन तीनों को एक साथ बोलते हैं हम external ear. And in this video हम इन दोनों की बात नहीं करेंगे। इन दिस वीडियो हम आपसे बात करेंगे Auricle या Pinna के ऊपर। एंड देखिए Auricle या Pinna, इसको मैंने यहाँ पर टोटल सिक्स पॉइंट के अंदर एक्सप्लेन कर रखा है। This is number first point, this is number second point, this is number third, this is number fourth, this is number fifth and this is number six point. Okay, तो मैं इनको थोड़ा कर देता हूँ। ओके, तो मैंने पूरा Auricle सिक्स पॉइंट के अंदर एक्सप्लेन कर रखा है। आते हैं नंबर सबसे फर्स्ट पॉइंट पर। देखिए मैं सारा बताऊंगा सीक्वेंस बाय सीक्वेंस। जैसे आप पटाखे में आग लगा देते हो, एक लंबे पटाखे पटाखे लड़ाती है ना, उसमें एक साइड आग लगा दी तो सारे पटाखे जलेंगे। उसी तरह से हम एक पॉइंट पकड़ेंगे, फिर उस पॉइंट को उस पॉइंट के आगे टू आगे चलते जाएंगे। वो क्या तभी तो मज़ा आएगा कि यार जो हमारे दिमाग में डाउट है अगर वो end to end instant clear हो गए तो फिर पढ़ने में मज़ा आएगा। ओके, चलिए आपको अभी समझ में आ जाएगा कि मैं क्या बोलना चाहता हूँ। तो सबसे पहले आ-, सबसे पहले आते हैं हम Auricle या Pinna के फर्स्ट पॉइंट पर, और यहाँ पर मैंने लिख रखा है इसका डेवलपमेंट। ओके, मतलब न्यू की Auricle या Pinna का जो फर्स्ट पॉइंट होगा उसमें भी हम डेवलपमेंट की बात करेंगे। ई ए सी का जब हम बताएंगे, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल को बताएंगे, उसके भी फर्स्ट पॉइंट पे हम डेवलपमेंट की बात करेंगे। एंड टिम्पेनिक मेम्ब्रेन को जब हम बताएंगे तो इसके भी फर्स्ट पॉइंट पे हम डेवलपमेंट की ही बात करेंगे। तो यहाँ पर जो Auricle या Pinna है ये डेवलप होता है सिक्स मेसोडर्मल थिकनिंग से। यहाँ लिख रखा है साफ साफ, develop from six mesodermal thickening. And in six mesodermal thickening इनको क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं हिलोक्स। हिलोक्स बोल दीजिए या फिर इन्हीं का ही एक और नाम है, इन्हें हम बोलते हैं ट्यूबरकल्स। ओके, एंड जो ये सिक्स मेसोडर्मल एंड जो ये सिक्स मेसोडर्मल थिकनिंग होती है ये कब बनती है, ये बनती है sixth week of embryonic life, E L यानी कि embryonic life. Okay, I hope आपको सब क्लियर दिख रहा होगा। ओके, ये हो गया। एंड अब आप बोलेंगे कि सर जो ये सिक्स मेसोडर्मल थिकनिंग है ये क्या है, तो देखिए आपने एक पॉइंट पढ़ा होगा फेरिंजियल आर्चेज। मैंने आपको फर्स्ट ईयर में जब पूरा पूरा मैंने आपको फर्स्ट ईयर में पूरा का पूरा बताया था कि pharyngeal arches this is very very important. तो जो एक देखिए आपको पता होगा तीन चीज़ें होती है, एक होता है फेरिंजियल आर्चेज, एक होता है फेरिंजियल पाउच, एक होता है फेरिंजियल क्लेफ्ट।
एंड आपको पता होगा कि जो फेरिंजियल आर्चेज है ये किसका बना होता है, ये बना होता है हमारी मीजोडर्म का। तो ऑफकोर्स मीजोडर्म यानी कि फेरिंजियल आर्चेज, या फिर न्यू बोल दीजिए कि जो सिक्स मीजोडर्मल थिकनिंग होती है ना, ये भी कहाँ से डेवलप होती है, ये डेवलप होती है first and second pharyngeal arch से। तो मैंने यहाँ पर इसको अंडरलाइन किया सिक्स मेसोडर्मल थिकनिंग को, और नीचे लिख दिया कि जो ये सिक्स मेसोडर्मल थिकनिंग है, या फिर बोल दीजिए सिक्स हिलोक है, या, या फिर बोल दीजिए सिक्स ट्यूबरकल है, ये किससे बनते हैं, first and second pharyngeal arch से। एंड देखिए आपको पता भी होगा अगर आपने फेरिंजियल आर्च पढ़े हो तो जो फर्स्ट आर्च होता है ना, इसे हम क्या बोलते हैं, high mandibular arch, M N D I यानी कि मैंडिबुलर आर्च, पूरा कर लेना। एंड जो सेकेंड आर्च होता है इसे हम क्या बोलते हैं, हायोड आर्च। ओके, तो जो सिक्स ट्यूबरकल से, सिक्स हिलोक से ये डेवलप हुए फेरिंजियल आर्च से। उसी के साथ देखिए मैंने यहाँ पर एक और चीज़ लिख दी कि जो ये first and second pharyngeal arch है ना, ये सराउंड करते हैं किसको, फर्स्ट फेरिंजियल क्लेफ्ट को। मैंने बोला ना यार तीन चीज़ें होती है, फेरिंजियल आर्चेज यहाँ लिखा हुआ है, एक होती है फेरिंजियल क्लेफ्ट जो यहाँ लिखी हुई है, एक और होती है फेरिंजियल पाउचेज। तीन चीज़ें आप पढ़ते हो फेरिंजियल आर्चेज के अंदर, and these are very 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 important, पूर, क्योंकि पूरे के पूरे ईयर का डेवलपमेंट ही हमारे फेरिंजियल आर्चेज से होता है। तो फिर मैंने इसी को नीचे कंटिन्यू किया first and second pharyngeal arch को, कि जो ये first and second pharyngeal arch है ना, ये हमारी फर्स्ट फेरिंजियल क्लेफ्ट को कवर करते हैं, सराउंड करते हैं। यार कॉमन सी बात है, बीच में अज्यूम कीजिए बीच में हरी हरी क्या है, this is first pharyngeal cleft, and इस फर्स्ट फेरिंजियल क्लेफ्ट को कौन सराउंड कर रहा है, कौन घेर रहा है, हमारा आर्च। तो क्लेफ्ट को फर्स्ट और सेकेंड आर्च ने सराउंड कर लिया, मतलब ये कुछ ऐसे मिलेगा आपको, ऐसे। ये क्या है ऊपर वाला जो ये एक, इसको छोड़िए, इनको भूल जाइए, इनको भूल जाइए। जो ये क्या है, ये उभार वाला क्या है, उभार वाला समझिए, this is arch, this is first pharyngeal arch, this is second pharyngeal arch, and इन दोनों के बीच में क्या है, क्लेफ्ट है। मतलब हमारी क्लेफ्ट दोनों आर्च के बीच में फंस गई। एंड जो ये क्लेफ्ट है, ये इससे क्या डेवलप होता है, हमारी क्लेफ्ट जो फर्स्ट फेरिंजियल क्लेफ्ट है ये डेवलप करती है किससे, मतलब इससे डेवलप होती है हमारी external auditory canal E A C. Okay, तो I hope आप पूरा का पूरा समझ गए होंगे कि Auricle या Pinna ये डेवलप होता है first and second pharyngeal arch से, एंड जो हमारी एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल है ई ए सी है, ये किससे डेवलप होती है, ये डेवलप होती है हमारी फर्स्ट फेरिंजियल क्लेफ्ट से। एंड यार ऑफकोर्स आपको पता ही होगा ना कि हमारा जब आप Auricle देखोगे तो बीच में सेंटर में क्या होती है, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल, लाल लाल गोला है, ये क्या है, this is external auditory canal. And इसके चारों तरफ क्या होती है, हमारा Auricle या Pinna होता है। तो ऑफकोर्स हमारी यहाँ, यहाँ पर भी तो वही बोला मैंने, सराउंड फर्स्ट क्लेफ्ट, यानी कि क्लेफ्ट यानी कि external, external auditory canal centre में होगी और उसके चारों तरफ क्या होगी हमारी, तो उसके चारों तरफ Pinna होगा, वही तो ना, क्लेफ्ट यानी कि E A C external auditory canal centre में होगी, उसके चारों तरफ क्या होगा, Pinna होगा। तो वही क्लेफ्ट ने, क्लेफ्ट सेंटर में है और क्लेफ्ट को सराउंड किसने किया, आर्चेज ने।
आई होप आप समझ गए होंगे। तो ये पूरा का पूरा मैंने एम्ब्रियोलॉजिकल बताया। अब देखिए, अब आप बोलोगे सर जो सिक्स मेजोडर्मल थिकनिंग होती है, सिक्स हिलोक्स होते हैं, सिक्स ट्यूबरकल्स होते हैं, उनके नाम क्या हैं? तो देखिए वो मैंने यहाँ पर आगे कंटिन्यू कर रखा है, उनका सबका नाम लिख रखा है, उनके क्या क्या कॉन्जेनाइटल एनामलीज हो सकती हैं। मतलब कि जो सिक्स हिलोक्स होते हैं वो जैसे नेचुरली बनते हैं, नेचुरली आपस में ज्वाइन होते हैं और हमारा Auricle या Pinna बनाते हैं, ये तो एक टाइप से नेचुरल प्रोसेस हो गया। बट फिर उनके उनके पढ़ेंगे हम कॉन्जेनाइटल लफड़े। ओके, तो ये पूरा का पूरा कार्टिलेज को मैंने आगे कंटिन्यू कर रखा है। ओके, तो पहले इसकी बात हम बाद में करेंगे, पहले हम हमारे पूरे के पूरे सिक्स पॉइंट कवर कर लेते हैं। एंड अब हम आते हैं सेकेंड पॉइंट ऑफ Auricle या Pinna पर, और मैंने यहाँ पर लिख रखा है कि जो Pinna है ना, ये बना होता है single piece of yellow elastin cartilage का। यहाँ लिख रखा है मैंने made up of single piece of yellow elastin cartilage. And इसी को फिर मैंने आगे कंटिन्यू कर रखा है कि जो ये येलो इलास्टिन कार्टिलेज होती है ये कहाँ पर एबसेंट होती है, ये हमारे लोब्यूल पर, क्योंकि आप जहाँ पर लोब्यूल यानी कि जहाँ पर आप पहनते हो ना कान की बालियाँ पहनते हो, ऑर्नामेंटल्स पहनती है गर्ल्स, उन्हें बोलते हैं लोब्यूल, उसे बोलते हैं लोब्यूल। तो ऑफकोर्स आप वहाँ पर अभी जस्ट हाथ लगा के देखिए, वो बिल्कुल सॉफ्ट सी जगह है, फैटी टिश्यू की बनी होती है लोब्यूल। तो ऑफकोर्स यहाँ पर कार्टिलेज एबसेंट है, येलो इलास्टिन कार्टिलेज एबसेंट है, यहाँ पर जो सिंगल सीट है वो नहीं होती है। एंड सेकंड क्या है, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल का आउटर पार्ट, यहाँ पर भी ये वाली कार्टिलेज नहीं होती है। ओके, ये हो गया। उसी के साथ देखिए फिर मैंने इसी लाइन को आगे कंटिन्यू कर रखा है। ये तो दो क्या बताएं, यहाँ पर ये कार्टिलेज एबसेंट होती है। देन फिर मैंने इसे आगे इसे ही आगे कंटिन्यू कर रखा है और लिख रखा है and both side lined by skin. मतलब कि आप अभी अपने कान को देखिए, कान में देखिए ये कान है पूरा का पूरा, तो जो ये येलो इलास्टिन कार्टिलेज की सिंगल सीट है ना, सिंगल पीस है, ये आउटर साइड भी और इनर साइड भी, बाहर भी और अंदर भी पूरा का पूरा स्किन से कवर होती है। यार आप अपने अपने कान को हाथ लगाइए ना, आप अपने कान को पकड़ेंगे तो जो बाहर वाली फिंगर्स है वो भी स्किन को टच कर रही है और जो आपका थंब है वो भी हमारी वो भी स्किन को टच कर रहा है। तो ऑफकोर्स पूरी शीट दोनों तरफ से बोथ साइड से स्किन के द्वारा कवर्ड होती है, लाइंड होती है। एंड then फिर मैंने इसी का क्लिनिकल लिख रखा है यहाँ पर पेरिकॉन्ड्राइटिस, क्योंकि जहाँ जहाँ कार्टिलेज होगी वहाँ वहाँ पेरिकॉन्ड्राइटिस होने के चांसेज होते हैं। कोई भी ट्रोमा हो गया, चक्कू मार दिया किसी ने आपके कान में, कोई मुक्का मार दिया जोर से, आपके बॉक्सर्स होते हैं ना, बॉक्सर्स पंचिंग करते हैं, गलती से कान पे कान के कान की हमारी कार्टिलेज पे लग गया, तो वहाँ पर पेरिकॉन्ड्राइटिस होने के चांसेस होते हैं। तो हम इसे पढ़ेंगे फिर नीचे वाले सिक्स्थ पॉइंट में, डिजीज़ में। ओके, तो हमने यहाँ पर आइडिया दे दिया, कार्टिलेज यानी कि इसमें लफड़ा हो सकता है, स्किन यानी कि इसमें भी लफड़ा हो सकता है। ओके, तो ये हो गया हमारा सेकंड पॉइंट। एंड अब आते हैं थर्ड पॉइंट ऑफ Pinna। इसके अंदर मैंने लिख रखा है कि जो Auricle या Pinna होता है ना, इसे हम use as graft, as a graft की तरह यूज कर सकते हैं। एंड ग्राफ्ट की तरह कहाँ कहाँ पर यूज कर सकते हैं, मिडिल ईयर में हमें कोई भी सर्जरीज करनी हो, वहाँ पर कोई भी ग्राफ्ट चाहिए तो मिडिल ईयर के लिए जो ग्राफ्ट है वह हम Auricle की कार्टिलेज से ले सकते हैं।
मतलब लाइक मिडिल ईयर में चाहिए ना, हो जाता होगा, मतलब आप जब पढ़ोगे मिडिल ईयर, हम आगे बताएं बात करेंगे, सब आप समझ जाओगे। बस ध्यान रखना कि मिडिल ईयर में अगर कोई भी ग्राफ्ट की ज़रूरत पड़ गई तो हम Auricle से ले सकते हैं। एंड सेकंड मैंने बोला नोज सर्जरीज, मतलब बॉक्स जो होते हैं ना बॉक्सर्स जो बॉक्सिंग करते हैं, गलती से किसी के नाक में लग गया, नाक में लगने के बाद क्या हुआ, बंदे का नेजल सेप्टम टूट गया, तो वहाँ पर हमें कोई ग्राफ्ट की ज़रूरत पड़ गई सेप्टम को सुधारने के लिए, तो हम वह ग्राफ्ट कहाँ से ले सकते हैं, वह हम ग्राफ्ट Pinna या Auricle की कार्टिलेज से ले सकते हैं। तो ऑफकोर्स नाक की सर्जरीज और मिडिल ईयर की सर्जरीज में हम ग्राफ्ट कहाँ से ले सकते हैं, Auricle या Pinna से। थर्ड पॉइंट कंप्लीट हो गया। हाँ तो देखिए अब हम आते हैं हमारे फोर्थ पॉइंट ऑफ Auricle या Pinna पर। एंड इसमें मैंने लिख रखी है दो सरफेस, कि Auricle या Pinna की दो सरफेस होती है। और देखिए ये दो सरफेस वही है जिसकी बात मैंने यहाँ पर की थी। मैंने ये लिखा था ना कि single piece of yellow elastin cartilage का बना होता है, एंड जो येलो इलास्टिन कार्टिलेज की दोनों सरफेस है both are lined by skin. तो बोथ साइड यानी कि मैं बात कर रहा हूँ टू सरफेस की, ये बोथ साइड और टू सरफेस दोनों एक ही बात है, दोनों का बोलने का मतलब मेरा आउटर सरफेस और इनर सरफेस से है। ओके, तो दो सरफेस होती है, एक होती है आउटर सरफेस जिसे हम बोलते हैं लेटरल सरफेस, एक होती है इनर सरफेस जिसे हम बोलते हैं मीडियल सरफेस। ओके, उसी के साथ देखिए जो आउटर सरफेस है ना, इसे भी दो नर्व सप्लाई करती है, मतलब हमें पढ़नी है आउटर सरफेस और इनर सरफेस की नर्व सप्लाई, क्योंकि मैंने यहाँ लिख रखा ना यहाँ कि जो दो सरफेस है बोथ साइड से both are lined by skin, मतलब मुझे यहाँ पर क्यूटेनियस सप्लाई की बात करनी पड़ेगी। ओके, तो आउटर का भी जो एंटीरियर सुपीरियर पार्ट है ना, मतलब आगे वाला आउटर सरफेस का भी आगे वाला, और आगे में भी कौन सा, ऊपर वाला, आगे वाला पार्ट, और आगे वाला पार्ट में भी कौन सा, आगे वाले का भी ऊपर वाला पार्ट, एंटीरियर सुपीरियर पार्ट, इसे सप्लाई करती है कौन, ऑरिकुलो टेम्पोरल नर्व। यहाँ पर मैंने रख, यहाँ पर मैंने लिख रखा है पाँच, पाँच यानी कि this is the branch of fifth cranial nerve, यानी कि ट्राइजेमिनल नर्व। ओके, ये हो गया। उसके बाद देखिए क्रस ऑफ हेलिक्स और ट्रेगस, ये क्या है, तो देखिए ये है these are cartilage. मैंने यहाँ बताया था ना कि सिक्स हिलोक्स या सिक्स ट्यूबरकल्स होते हैं, इनकी बात हम यहाँ करेंगे। मतलब कि जब हम आपको ये पूरा एक्सप्लेन कर देंगे ना, तब आपको ये ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा कि एंटीरियर सुपीरियर पार्ट में ये दो चीज़ें होती है, आउटर सरफेस के एंटीरियर सुपीरियर पार्ट में ये दो चीज़ें होती है, या फिर इन दो चीज़ों के ऊपर जो स्किन होती है उसे सप्लाई कौन करती है, हमारी auriculo temporal nerve. Okay, exact मैंने लोकेशन यहाँ बता रखी है। एंड जो आउटर सरफेस का पोस्टीरियर पार्ट है, यहाँ पर एंटीरियर सुपीरियर हो गया, यहाँ पर पोस्टीरियर पार्ट हो गया, इसे इसे सप्लाई करती है हमारी ग्रेटर ऑरिकुलर नर्व। एंड इसकी रूट वैल्यू क्या होती है, C two C three. And अगर इसकी रूट वैल्यू सी टू या सी थ्री है तो of course this is the branch of cervical plexus. Okay, तो सप्लाई करेगी ग्रेटर ऑरिकुलर नर्व। ओके, ये हो गया। उसके बाद देखिए इनर सरफेस या मीडियल सरफेस, इसके लिए भी मैंने दो चीज़ें लिख रखी है या फिर दो नर्व लिख रखी है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिख रखी है अपर पार्ट कि upper part of inner surface या मीडियल सरफेस, इसे सप्लाई करती है कौन, लेसर ओसिपिटल नर्व। ओके, तो इसे सप्लाई करती है लेसर ओसिपिटल नर्व एंड इसकी रूट वैल्यू क्या होती है, सी टू।
And of course C two है तो this is the branch of cervical plexus. Okay, तो greater auricular and lesser occipital nerve both are the branch of cervical plexus, क्योंकि यहाँ पर मैंने cervical root value C two C three की बात कर रहा हूँ। ओके, ये हो गया। But this is the branch of fifth cranial nerve. Okay, and बचा हुआ part, upper part, upper most part of inner surface इसे सप्लाई करती है हमारी लेसर ऑक्सीपिटल नर्व, एंड बचे हुए सारे पार्ट को सप्लाई करती है कौन, हमारी greater auricular nerve. And of course वही यही ग्रेटर ऑरिकुलर है। ओके, मतलब यूँ कि ग्रेटर ऑरिकुलर हमारे आउटर पार्ट को भी सप्लाई करती है, आउटर सरफेस को भी सप्लाई करती है और इनर सरफेस को भी सप्लाई करती है। ओके, यहाँ भी है ग्रेटर ऑरिकुलर, यहाँ पे भी। ओके, ये हो गया। उसके बाद देखिए मैंने इसी को आगे कंटिन्यू कर रखा उसके बाद देखिए मैंने इसी को आगे कंटिन्यू कर रखा है और मैंने यहाँ लिख रखा है रूट, मतलब कि मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर रूट ऑफ पिन्ना की। भाई यार Auricle या पिन्ना वही तो पढ़ रहे हैं हम, पूरा भी Auricle या पिन्ना की बात हो रही है। ओके, मतलब मैं बात कर रहा हूँ रूट ऑफ पिन्ना की। और देखिए रूट ऑफ पिन्ना में क्या चीज़ें आती है, इसमें आती है हमारा कोंका और एमिनेंस ऑफ कोंका। अब ये क्या चीज़ है, देखिए पहली बात तो ये कि ये कुछ ऐसा है, मतलब कि जो कोंका है ना ये प्रेजेंट होगा हमारी आउटर सरफेस या लेटरल सरफेस ऑफ पिन्ना पर, एंड जो एमिनेंस ऑफ कोंका है ना ये प्रेजेंट होता है इनर सरफेस पर। ओके, एंड अभी कोंका और एमिनेंस ऑफ कोंका क्या है, देखिए जब मैं पूरा ये बताऊंगा ना आपको कार्टिलेज वाला, फिर इसको मैं डायग्राम से एक्सप्लेन करूंगा, तब आपको एक एक लाइन समझ आ जाएगी। मैंने बोला ना crus of helix, tragus, concha, eminence of concha, मैंने यहाँ भी कोंका लिख रखा है। ओके, यहाँ पर देखिए क्रस ऑफ हेलिक्स लिख रखा है और ट्रेगस मैंने यहाँ लिख रखा है। तो ओवरऑल इनका पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट कहाँ पर जा रहा है, कार्टिलेज ऑफ पिन्ना पर जा रहा है, जिसे हम बताएंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ओके, तो इसको समझने के लिए, अभी को समझने के लिए मैंने बोल ही दिया कि कोंका दिस इज प्रेजेंट कहाँ पर, आउटर सरफेस पर। देखिए तभी तो मैंने ऊपर लिख रखा है यार, इन दोनों के यहाँ, इन दोनों के बगल में लिख रखा है कोंका, इन दोनों के बगल में लिख रखा है एमिनेंस ऑफ कोंका। तो concha this is outer surface पर present and eminence of concha this is inner surface पर प्रेजेंट। या फिर आप इसे ऐसे भी समझ सकते हो कि अज्यूम कीजिए this is metal sheet. Metal sheet की बात मैं क्यों कर रहा हूँ, मैंने बोला ना यार कि जो हमारा Auricle है दिस इज़ बना होता है single piece of yellow elastin cartilage का, तो ये single piece of metal sheet है, इस पर मैंने जोर से हथौड़ा मारा, मतलब सिंगल पीस ऑफ शीट है ये, तो इसकी ऑफकोर्स ये आउटर सरफेस होगी, ये इनर सरफेस होगी, दिस इज इनर. अब मैंने इस पर क्या किया, जोर से हथौड़ा मारा, जोर से हथौड़ा मारने पे क्या हो गया, यहाँ पे गड्ढा बन गया। तो ऑफकोर्स ये आउटर सरफेस है, आउटर सरफेस पे मैंने हथौड़ा मारा तो यहाँ पर गड्ढा बन गया, तो उसी गड्ढे को हम क्या बोलते हैं, कोंका। तो आउटर पे गड्ढा, आउटर पे हथौड़ा मारा तो आउटर सरफेस पे क्या बन गया, कोंका। बट वही कोंका, बट अगर हम इसे इनर सरफेस से देखेंगे तो गड्ढा यहाँ पर हमें उभरा हुआ दिखेगा, एमिनेंस टाइप का दिखेगा। तो तो इनर सरफेस को उसी, तो तो इनर सरफेस पर उसी गड्ढे को हम क्या बोलते हैं, एमिनेंस ऑफ कोंका।
I hope आप समझ रहे होंगे। आउटर सरफेस पे गड्ढा मारा, गड्ढा बन गया, डिप्रेशन बन गया, तो आउटर सरफेस पे क्या बोलेंगे, कोंका। एंड अगर हम इसे अंदर से देखेंगे तो अंदर हमें गड्ढा नहीं दिखेगा, अंदर हमें उभार दिखेगा। तो उभार क्या हो गया, एमिनेंस ऑफ कोंका। कोंका यानी कि गड्ढा एंड कोंका का एमिनेंस यानी कि कोंका का उभार कहाँ पर है, इनर साइड पर। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे। ओके, एंड हम इसे समझाएंगे इसे बाद में आपको। ओके, और देखिए जो पूरा का पूरा रूट ऑफ कोंका है ना, सॉरी रूट ऑफ पिन्ना है ना, यानी कि कोंका और एमिनेंस ऑफ कोंका, इसे सप्लाई कौन करती है, इसे दो नर्व सप्लाई करती है, auricular branch of vagus nerve यानी कि दिस इज दस यानी कि टेंथ क्रेनियल नर्व, एंड साथ ही इसे फेशियल नर्व भी सप्लाई करती है। ओके, तो ओवरऑल मैंने ये करती है। ओके, ये हो गया। उसके साथ देखिए जो auricular branch of vagus nerve है ना, इसी का एक और नाम होता है, इसे हम बोलते हैं अर्नोल्ड्स नर्व। ओके, ये हो गया। एंड लास्ट एंड फाइनल हमारा, अब आते हैं हम फिफ्थ पॉइंट पर। देखिए मैंने पूरी नर्व सप्लाई की बात कर ली है, मैंने यहाँ पर पूरा इसका ओवरऑल रिजल्ट भी लिख रखा है कि Auricle या Pinna की नर्व सप्लाई में आपको ये पांच चीज़ें देखनी है, C two, C two, C three, पाँच, सात, दस। मतलब जो ऊपर वाली दोनों क्या है, सर्वाइकल प्लेक्सिस की ब्रांचेस, सी टू यानी कि लेसर ऑक्सीपिटल नर्व और सी टू सी थ्री यानी कि ग्रेटर ऑरिकुलर नर्व। वही तो हुआ, पाँचवीं, सातवीं और दसवीं, मतलब ये पांच नर्व्स हमारे पूरे के पूरे एक्सटर्न, हमारे पूरे के पूरे Auricle या Pinna को सप्लाई करती है। देखिए C two, C three, C two, C three, C two, C three, पाँचवीं, सातवीं, दसवीं। ओके, याद रखना, पाँच, सात, दस, C two and C two and C three, वही यहाँ पे मैंने लिख रखा है। ओके, ये हो गया। एंड आते हैं फिफ्थ पॉइंट Auricle या फिफ्थ पॉइंट, एंड इसमें मैंने यहाँ पर एक क्लिनिकल लिख रखा है जिसे हम बोलते हैं ऑरिकुलर हाइपोट्राइकोसिस। देखिए ये आपने सबने देख रखा है। अब वो कैसे, देखिए आपने देखा होगा कि बहुत से बंदों के कान के सबसे आउटर पार्ट पे क्या होते हैं, बाल होते हैं, बहुत ही घने बाल होते हैं। जैसे हमारे सिर में बाल होते हैं ना, उसी तरह के बाल, बहुत ही घने बाल, स्ट्रॉन्ग बाल कहाँ पे होते हैं, हमारे Auricle या Pinna के आउटर पार्ट पे। तो उसी को क्या बोलते हैं हम, ऑरिकुलर हाइपरट्राइकोसिस। लिख भी रखा है मैंने, hair present on helix. Helix क्या है, देखिए सबसे बाहर वाला पार्ट, मैंने वही बोला हेलिक्स यानी कि वही वापस कार्टिलेज की बात हो गई। तो सबसे बाहर वाला पार्ट है ना कान का, वहाँ पे बाल होते हैं, हेलिक्स, उसे हम हेलिक्स बोलते हैं। एंड बाल हो गए। और देखिए वो बाल है ना, वो ओनली आपको मेन में मिलेंगे, मेल में ही मिलेंगे, फीमेल में नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि जो ऑरिकुलर हाइपोट्राइकोसिस होता है ये होता है वाई लिंक्ड। ओके, बस इतना ध्यान रखना, बाल ओनली मेल में मिलेंगे और वो वाई लिंक्ड होता है। और उस, उसके लिए क्या टर्म यूज करते हैं, ऑरिकुलर हाइपरट्राइकोसिस। ओके, एंड अब आते हैं लास्ट एंड फाइनल पॉइंट यानी कि सिक्स पॉइंट। देखिए ना, one two three four five six, six point of auricle या Pinna. एंड इसके अंदर हम बात करेंगे आपसे डिजीज़ पर। और देखिए मैंने बोला कि Auricle या Pinna के डिजीज़ को हम चार पॉइंट के अंदर पढ़ेंगे। और देखिए पहले आप भूल जाइए कि चार पॉइंट क्या है, आप खुद सोचिए। Auricle या Pinna में सबसे पहले क्या है, मैंने बोला कि यह हमारे सिक्स मेजोडर्मल थिकनिंग से डेवलप होता है, मतलब कि इसके डेवलपमेंट में कोई भी लफड़ा हो गया तो हम क्या पढ़ेंगे, कॉन्जेनाइटल एनामलीज। सेकंड पे आइए, मैंने सेकंड पॉइंट में क्या बताया था कि यह कार्टिलेज का बना होता है, तो वही कार्टिलेज में कोई भी लफड़ा हो गया तो हम क्या पढ़ेंगे, पेरिकॉन्ड्राइटिस, यानी कि inflammatory, I T I T I S. अरे भाई ये वाला सफिक्स किसके लिए यूज करते हैं, इन्फ्लामेशन के लिए ना, तो ऑफकोर्स सेकंड पॉइंट भी कवर। थर्ड पॉइंट है ट्रोमेटिक, मतलब कि ये single sheet of yellow elastin cartilage का बना होता है। किसी ने गुस्से में आकर चक्कू मार दिया पिन्ना पर, Auricle या पिन्ना पर, किसी ने तलवार चला दी, किसी ने कुछ कर दिया, किसी ने मुक्का मार दिया जोर से, तो ऑफकोर्स हमारे इसके हमारा जो Auricle या पिन्ना है वो कट जाएगा। कट जाएगा तो of course this is trauma, trauma वही तो होता है। Okay, and last and final tumours, कि हमारे इसमें Auricle या पिन्ना में कौन कौन से ट्यूमर्स हो सकते हैं। ओके, तो देखिए बहुत ही सिंपल सा है, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में मैंने आपको यहाँ पर लिख रखा है सारा का सारा, एंड आई होप आपको मज़ा आया होगा। अब आप बोलेंगे सर आपने इनको आगे बताया ही नहीं, तो देखिए वो मैंने यहाँ पर कवर कर रखा है। कॉन्जेनाइटल में आप क्या पढ़ेंगे, देखिए सबसे पहले आप पढ़ेंगे यहाँ पर प्री ऑरिकुलर साइनस या सिस्ट पढ़ेंगे, एंड then कॉन्जेनाइटल में आप सेकंड में पढ़ेंगे प्री ऑरिकुलर टेक्स, थर्ड में पढ़ेंगे आप डार्विन ट्यूबरकल। उसके बाद मतलब ओवरऑल न्यू है कि सारा जो कॉन्जेनाइटल डिजीज़ है, इन्फ्लामेटरी लफड़े हैं, ट्रोमेटिक लफड़े हैं। ट्रोमेटिक को मैंने यहाँ सारा यहाँ लिख रखा है। ट्रोमेटिक भी चार टाइप का हो सकता है। सबसे पहला है लेसरेशन या अवुल्जन, मतलब कि इस टाइप इस तरह से चक्कू लगाया कि हमारा कट गया। लेसरेशन यानी कि कटना, इस वर्ड का मतलब था काटना, कटना, तो ऑफकोर्स चक्कू से कट गया, तलवार से कट गया। एंड सेकंड वर्ड है अवुल्जन। अवुल्जन यानी कि इस तरह से काटा कि कहानी कट के गिर गया। अबे यार मेरे यहाँ पे चक्कू चलाए ऐसे, तो मैं देखिए मेरे कट तो लग गया, अज्यूम कीजिए ये मेरा चक्कू चल गया ऐसे, ये चक्कू लग गया मेरे, तो मैं यहाँ मेरा यहाँ कट तो लग गया, बट क्या मेरा हाथ अलग हुआ, हैंड अलग नहीं हुआ ना, बस यहाँ पे लेसरेशन हुआ है, कट लगा है, मेरा पार्ट अलग नहीं हुआ है। तो उसके लिए क्या यूज करेंगे, लेसरेशन। एंड अवुल्जन यानी कि मतलब इतना बड़ा कट लग गया कि मेरा ये पूरा पार्ट ही बॉडी से बॉडी से कट के बाहर हो गया, हट गया, मतलब इतना पार्ट गायब हो गया, आर पार काट दिया, पृथक हो गए, अलग अलग हो गए, तो अलग अलग के लिए अवुल्जन। ओके, सेकंड है हिमेटोमा। हिमेटोमा यानी कि मैंने बोला कि जो बॉक्सर्स होते हैं जोर से मुक्का मार दिया एकदम तगड़े वाला, तो ऑफकोर्स वहाँ पे ब्लड कलेक्ट हो जाता है। हमारे हमारा जो कार्टिलेज होती है उसके जो पेरिकॉन्ड्रियम होती है उन दोनों के बीच ब्लड कलेक्ट हो जाता है, उसके लिए हम बोलते हैं हिमेटोमा। फ्रोस्ट बाइट यानी कि ठंड, ठंड यानी कि आप कभी आप बहुत लंबे टाइम से बाहर ओपनली बैठे हो बर्फीले इला-, बर्फीले इलाकों में, तो ऑफकोर्स Auricle या पिन्ना के डैमेज के चांसेस बढ़ जाते हैं। ओके, क्योंकि जो गर्मी होती है वो भी ज़्यादा गर्मी भी ख़राब है, ज़्यादा ठंड भी ख़राब होती है। फ्रोस्ट बाइट मतलब ठंड। एंड लास्ट में किलोइड है। किलोइड यानी कि वही ऑर्नामेंटल वाले जो गर्ल्स ऑर्नामेंटल पहनती है, अगर वहाँ पे कोई भी लफड़ा हो गया, क्योंकि ऑफकोर्स यार आपने छेद किया है, दिस इज़ नॉट नेचुरल. आप का ईयर के लोब्यूल पे खुद छेद करते हो, उसके बाद ऑर्नामेंटल पहनते हो ना, तो वही उन ऑर्नामेंटल वाली के लिए, मतलब ऑर्नामेंटल पहनने के लिए जो छेद किया है वहाँ कोई भी लफड़ा हो गया तो of course this is keloid. Okay, तो ये चार चीज़ें आप पढ़ोगे कहाँ पर, ट्रोमेटिक लीजन के अंदर, ट्रोमेटिक डिजीज ऑफ Auricle के अंदर। ओके, तो देखिए हमारा पूरा का पूरा जो सिक्स पॉइंट ऑफ Auricle या Pinna है ये पूरा फिनिश होता है। एंड देखिए नेक्स्ट वीडियो को हम स्टार्ट करेंगे कहाँ से, इतना पार्ट हमारा हो गया। नेक्स्ट वीडियो में देखिए हमें बात करनी है इन सिक्स मेसोडर्मल थिकनिंग की, या फिर बोल दीजिए सिक्स हीलो की, या बोल दीजिए सिक्स ट्यूबरकल की। ओके, तो ये पूरा उसी का दे रखा है मैंने यहाँ पर, पूरे के पूरे हमारे ऑरिकुलर की कार्टिलेज है। पहले हम समझेंगे कि ये कैसी क्या होती है, क्योंकि बहुत से बच्चों को पता नहीं होता ट्रेगस कहाँ पर है, बहुत से बच्चों को ये पता नहीं है एंटी ट्रेगस कहाँ पे होता है। तो ओवरऑल सारा समझेंगे हम वहाँ पर। एंड इसके बाद हम पढ़ेंगे फिर पूरे के पूरे इसके कॉन्जेनिटल एनामलीज, देन यहाँ पढ़ेंगे हम पूरा का पूरा एंड्यूरल अप्रोच, यहाँ पर पढ़ेंगे इंसिसुरा टर्मिनलिस, मतलब बहुत सारे क्लिनिकल्स और बहुत सारे चीज़ें हमें यहाँ पे पढ़नी है। ओके, तो इसकी बात करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। एंड यार अगर वीडियो में दम लगाओ ना, आपको आपको लगाओ कि हाँ यार मज़ा आ गया, तो यार इस वीडियो को लाइक और इस वीडियो पर कमेंट करके ज़रूर जाना, क्योंकि यार जो आपके लाइक्स होते हैं, जो आपके कमेंट्स होते हैं ना, उससे हमारी टीम को बड़ा ही मोटिवेशन मिलता है। हम सोचते हैं कि यार इतने अच्छे अच्छे कमेंट आ रहे हैं, बच्चों ने इतने सारे ने लाइक कर दिया वीडियो को, तो यार इनको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है। ओके, तो हम सोचते हैं कि यार और भी दमदार कंटेंट इनके लिए बनाया जाए, और भी सब्जेक्ट्स को इनके लिए कवर किया जाए। Okay and bye.